तो आज की इस वीडियों हम आपके बताएंगे कि आप पिक्सार्ट एप की मदद से इस तरह की फोडो एडिटिंग कैसे कर सकते हो यानि ये बिना लाइट रूम का यूज कि आप सिर्फ पिक्सार्ट एप की मदद से ऐसी फोडो एडिटिंग कर सकते हो वीडियो बहुत जद इस वीडियो के स्टाट कर सकते हो तो चलिए के आज की सब्सक्राइब कर लेना होगा अने के बाद सबसे पर आपको टूल्स के आप्शन पर क्लिक करें यहां आपको तूल्स का अप्शन मिल जाता है इस पे click करने के बाद यहां आपको adjust पे आ जाना है ठीक है adjust पे हम करते है click और इस पे click करने के बाद आपको यहां पे fourth number पे मिलेगी situation तो आपको यहां पे clarity और saturation को बढ़ाना है sorry guys third number पे आपको मिलेगी clarity तो आपको clarity को बढ़ा लेना है साथ ही यहाँ पर Contrast को भी बढ़ा लेना है Saturation को हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे लगबग इतना 40 का राउंड आपको रख लेना है उसके बाद यहाँ आपको Eraser पर क्लिक करना है Eraser पर हम करते हैं इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ Eraser का एक option मिलता है इस पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद अपनी फोड़ो को जूम करना है और Simply आपको अपने हैंड से और Face से हटा देना है इससे क्या होगा इसकी जो भी हमने Saturation बढ़ा है इन सब के कान हमारे Face पर Redness आ चुकी है तो इस Face पर आई हुए Redness को हटाने के लिए हमको क्या करना होगा Simply Eris करना होगा तो Face और Hand से आपको Eris करना है तो मैं यहाँ से Face और Hand से Eris करना हूँ तो जैसे कि आप देख पर होगे जहां पर हमने Eris करना है आप यहां से Reistort जहां पर लिख्या हुआ है यह Brush का Option है इसकी मदद से आप अपने Glass पर अगर आपने पहन रखा है तो आपको Fill कर देना है तो मैं यहाँ से Zoom करके Fill कर लेता हूँ अपने Glass पर Simple है आप चाहो तो वहाँ से Fill कर सकते हो इतना हो जाने के बाद आपको उपर साइन का मार्क दिखेगा इस पर क्लिक करना है ठीक है इस पर क्लिक करके Done कर देना है तो इतना काम complete हो सब्से लास्ट में जाना है यानि कि सबसे last में जाओगे तो एक colors की category मिलेगी तो simply आपको colors पे click कर देना है और यहाँ आपको first number में मिलेगी color splash तो आपको इस पे click करना है इस पे click करने के बाद अपनी face पे लाकर ये round वाले slip को अपने face पे लाकर छोड़ देना है तो मैं यहांसे अपने face पे छोड़ दिया हूँ उसके बाद आपको first number मिलेगी mean hue जिसे आपको पुड़ा right side की और बढ़ा देना है max hue को भी आपको यहां पे 60 के 70 के round आपको रख देना है तो यहां से 71 में ने कर दिया 70 के round आपको भी रखना है और उसके बाद उपर आपको एक merge करने का option दिया जाता है तो merge वाले option फिर click करके merge कर देना है यानि कि जो भी हमने effect apply करा वो merge हो चुगी है अब यहां पे आपको मिलती है third number पे color replace तो इससे select करना है और इस round वाले shape को लाकर छोड़ देना है किसी एक color पे यानि अपने background के किसी एक color पे आपको छोड़ना है और इस तरीके से इसके जो replace होए इससे आपको change कर लेना है तो इससे आपको 16 के round रखना है 16, 17, 18 आप इना रख सकते हो तो आपको कुछ इस तरीके का background मिल जाएगा इतना हो जाने के बाद ऊपर आपको एक sign का mark मिलेगा इस पे click कर लेना है तो अब आप देख वाओगे कि हमारी photo का background color बिल्कुल ही change हो चुक है हमारी photo में काफी गजब की एक look आ चुकी है अब इस photo को save करना है save करना बहुत simple है आपको यहाँ draw पे click करना है उसके बाद ऊपर आपको लिखाएगा draw नीचे color तो आपको ड्रॉप पे click कर देना है ठीक है ड्रॉप पे click करने के बाद इस photo को हम save करेंगे save करने तो आपको आता ही है यहाँ three dot का icon पे click करेंगे और नीचे second number पे आपको मिलेगी save image इस पे click करके अपनी photo को save करेंगे दोस्तों मुझे उमीद है कि यह वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए